हेलो स्टूडेंट्स आज हम पढ़ेंगे क्लास नाइन एक्सराइज 9.3 9.3 का कॉश्चिन नमबर फर्स्ट है हमारे पास इन फिगर E is any point on the median of a triangle ABC ABC हमारे पास एक triangle है जिसके अंदर E हमारे पास क्या है? median है, show that हमें प्रूव करना है area of triangle A,B,E कि हमारे पास जो area of triangle है A,B,E इस triangle का जो हमारे पास area है वो equal है triangle A,C,E के A,C,E के यह हमारे पास जिदर triangle है, इसके area के equal है यह दोनों को हमें प्रूव करके दिखाना है, देखो कैसे प्रूव करेंगे? to prove हमारे पास क्या है area of triangle ABE is equal to area of triangle ACE in triangle ABC अब triangle ABC है उसके अंदर AD हमारे पास क्या है median है यह हमारे पास क्या था given so triangle अगर हमारे पास median है यह तो क्या बोल सकते है median है तो area भी half में divide कर दिया area of ABD is equal to हो जाएगा area of ACD equation number first मान लिया similarly इसी तरह से हमने क्या ले लिया in triangle ABC EBC इसी तरह से अगर हमारे पास यह पूरे क्या पूरे triangle है EBC तो इसके अंदर median कोन हो जाएगा ED क्या हो जाएगा इसका median हो जाएगा और अगर ED का median है तो इसके half में divide करेगा क्या बोल देंगे so area of triangle EBD equal होगा area of triangle ECD के equal equation number 2 आ गया अब equation number second में से equation number first को subtract कर देंगे subtract equation 2 from first first क्या है area of ABD minus कर देंगे area of EBD is equal to area of ACD minus area of ECD अब देंखो ABD ABD is पूरी में से EBD को इसपूरी में से हमने निचे वाले इसको subtract कर दिया तो क्या बचेगा area of AB, E बचेगा is equal to इसी तरह ACD इस पूरी में से अगर मैंने इसको subtract कर दिया, EDC को subtract कर दिया क्या बचेगा A, C, E बचेगा तो दोनों का एरिया, एक वाला आजेगा यह हमें प्रूव करना था, next question number 2, in triangle ABC, एक triangle है ABC, E is the midpoint of median AD, और E हमारे पास midpoint है, और AD हमारे पास median है, show that हमें प्रूव करना है area of B, E, D, जो हमारे पास B, E, D है, इसका area क्या आएगा, 1 by 4 of ABC, ABC के half, 1 by 4th के equal आएगा, अब देखो, in triangle ABC, ABC हमारे पास एक triangle है, जिसके अंदर AD क्या है, median है, अगर AD हमारे पास median है, तो area half half में divide हो जाएगा, क्या लिख देंगे, so area of ABD is equal to, area of ACD के equal, अब ABD का area क्या लिख देंगे, total का half लिख सकते हैं, तो इसको हमने लिख दिया, 1 by 2 area of ABC, इसको equation number 1 नाम दे दिया, इसी तरह in triangle ABD, ABD के इंदर अगर हम लेके चल रहे हैं, तो हमारे पास क्या आजेगा, BE क्या हो जाएगा, उसका median हो जाएगा, तो BE is a median, अगर BE median है, तो इन दोनों का area equal आजाएगा, तो क्या लिख देंगे, area of BD equal है, area of ABD के equal है, इन दोनों का area equal आजाएगा, फिर हम इसको क्या लिख सकते हैं, area of BD is equal to, यह जो हमार पास BAD है इसको हम क्या लिख सकते हैं यह जो पूरे ट्रेंगल है ABD इसके हाफ को लिख सकते हैं तो इसको मैंने लिख दिया 1 by 2 area of ABD लिख दिया अब जो ABD है वो हमने क्या प्रूव की थी 1 by 2 ABC 1 by 2 को बार रख लिया और इसकी जगह पे मैंने value put कर दी using first कर दिया हमने तो क्या आजाएगा 1 by 2 area of ABC इसके अंदर multiply कर देंगे तो क्या आजाएगा 1 by 4 area of ABC यह यह में प्रूव करना था next है मार पास question number 3 show that the diagonals of a parallelogram divide it into 4 triangles of equal area कि एक parallelogram है उसके जो diagonals है वो उसके जो area है उसको 4 triangles जो मार पास एक देखो एक parallelogram देखा है diagonal sopha parallelogram एक parallelogram के diagonal से divide करतें it into 4 triangles इसको 4 triangles में divide करतें इन equal area जिनका सभी का area equal है यह हमें प्रूव करना है कैसे diagonal sopha parallelogram bisect each other एक parallelogram उसके diagonal bisect करते हैं bisect कर रहे हैं it means आफ में divide कर रहे हैं तो इसको हम क्या लिख सकते है P O is equal to O और O S is equal to O क्या हूँ इन triangle P, Q, S है, हमने एक triangle ले लिए P, Q, S है, यह हमारे पास एक triangle आ गई P, Q, S है, जिसमें O हमारे पास क्या हो जाएगा, P, O हमारे पास क्या हो जाएगा, median हो जाएगा, तो हम क्या लिख देंगे, P, O is a median, अगर P, O, median है, तो triangle का इसका half area हो जाएगा, तो क्या लिख देंगे, area of PSO area of PSO equal आ जाएगा area of PQO के equation number first नाम दे दिया इसी तरह से in triangle PQR फिर हमने दो triangle ले लिए PQR जिसके अंदर O क्या हो जाएगा हमार पास से median हो जाएगा अगर ये median है तो इन दोनों का area equal हो जाएगा तो इसको हम क्या लिख देंगे area of triangle PQO equal हो जाएगा किसके area of triangle OQRK equal हो जाएगा इसको हमने क्या नाम दे दिया equation number 2 नाम दे देंगे अब हमारे पास देखो दोनों equations में कुछ similarity आ गई है क्या similarity है हमारे पास P O क्या हो इदर P O क्या हो तो ये दोनों equal है तो ये दोनों भी equal हो गई equation first से इसी तरह से हम third के लिए भी प्रूव कर देंगे इन triangle क्या हो आर ऐसे उसके अंदर क्या हो जाएगा median RO median हो जाएगा और क्या बोल देंगे क्या हो RO is equal to RS equation 3 अब तिन्नों equations से जब हम solve करेंगे तो equation first, second and third तिन्नों से क्या आजेगा first second के equal है second, third के equal है तो 4 के 4 triangles का area equal होगा तो क्या बोल देंगे so the diagonal of a parallelogram divide it into 4 parts of equal area तो जो एक parallelogram है उसके diagonals है वो उसको 4 triangles में divide करते हैं जिनका सभी का area equal है next है हमारे पास question number 4 in figure ABC ABC हमारे पास एक triangle है and ABD दो हमारे पास triangle दी हुई है on the same base, जिनका base क्या है AB if line segment CD और हमारे पास एक line segment CD is bisected, जो bisect करता है AB को at a O point पर show that area of triangle ABC equal area of triangle ABD के ABC का area वो ABD के area के equal है इन दोनों का area प्रूव करेंगे कैसे? in triangle अब हमारे पास in triangle ADC ADC triangle में हमने क्या ले लिया है कि AO हमारे पास क्या हो जाएगा median हो जाएगा तो हमने लिखा in triangle ADC AO is median अगर ये median है तो दोनों का area equal होगा so area of ACO is equal to आजएगा area of ADO के equation number first आगया similarly इसी तरह से हमारे पास दूसरे triangle क्या हो जाएगा in triangle BDC इस triangle में हमारे पास O B क्या हो जाएगा median हो जाएगा तो क्या लिखेंगे B O is A median अगर ये median है तो दोनों का area equal आएगा तो क्या बोल देंगे so area of BCO equal आजएगा area of BDO के equal इन दोनों का equal आगा तो इसको equation number 2 नाम दे दिया from equation first and second equation first or second को add कर देंगे अब first left में left add कर दिया right में right तो क्या लिखेंगे area of ACO plus area of BCO is equal to area of ADO plus area of BDO ACO ACO प्लस कर दिया BCO तो ये हमारे पास पूरी की पूरी triangle आगा इसका नाम क्या है ABC तो हमने क्या लिख दे area of ABC is equal to दूसरा क्या है ADO plus BOD इन दोनों को plus कर देंगे तो क्या बन जाएगे area of ABD तो is equal to area of triangle ABD ये हमें प्रूव करना था next है हमारे पास question number 5 DE and F DE और F mid points है किसके B, C, C, A and AB के जो हमारे पास tangles के side के mid point दे रहे है DE और F first में हमें प्रूव करना है BDEF BDEF ये हमारे पास क्या है के parallelogram parallelogram है तो it means हमें क्या करना opposite side से equal दिखा देंगे तो क्या लेंगे in triangle ABC हमारे पास एक triangle है ABC जिसके अंदर E और D हमारे पास mid points है किसका AC और ABC का E है और इसका D है तो दोनों का mid points है अगर दोनों का mid points है तो हम कैसे दिखाएंगे देखो ED है वो हमारे पास किसके parallel होगा AB के parallel होगा तो ED को अगर equal लिखेंगे तो किसके AB के half के equal mid point है थ्योरम से हम क्या बोल देंगे ED is equal to 1 by 2 AB AB का half हो जाएगा ED को लिख दिया MPT mid point है थ्योरम से अब दूसरे में क्या लिख दिया है ED है वो parallel है किसके AB के अगर वो AB के parallel है तो हम क्या लिख सकते हैं कि ED is equal to एकिसके ये इसके half के equal है तो ये भी part और ये भी part ये दोनों भी equal होगा ये भी equal होगा इसको लिख देंगे ED is equal to AF is equal to FBF is the midpoint तो अगर हमारे पास ये side और ये side equal होगी तो ये तो हमारे पास है ये parallel तो क्या बोल देंगे BDEF is the parallel ये हमारे पास क्या है एक parallel next है हमारे पास area of DEF DEF ये जो हमारे पास है area ये total का one by fourth है तो इसको उम्प्रूव करेंगे कैसे BDEF is the parallel BDEF हमारे पास क्या है एक parallel ग्राम है और अगर ये एक parallel ग्राम है तो हम क्या बोल देंगे equal parts में है दोनों का area तो क्या बोल देंगे area of DEF equal है area of BDF के equation number first मान लिया इसी तरह से दूसरा हमारे पास parallel ग्राम क्या बनेगा अगर parallel ग्राम है तो इन दुनों का area equal होगा area of DEF equal होगा area of AEF के equal होगा equation number 2 आगे similarly इसी तरह हमारे पास third हो जाएगी CDF और A CDF CDFE ये हमारे पास क्या बन गया है के parallel ग्राम अगर ये एक parallel ग्राम है तो क्या बोल देंगे इसका दुनों का area equal होगा क्या बोल देंगे area of DEF किसके equal है area of CDE इसको equation number 3 नाम दे दिया सभी को add कर देंगे तो क्या आ जाएगा equation first, second and third तीनों equation से हमने क्या लिख लिख लिया area of DEF area of BDF सभी का equal है और सभी को हमने किसके equal मान लिया x के equal इसका नाम मैंने क्या रख रखा x तो ये भी x है तो ये भी x x x 4 x होगी area of ABC is equal to x plus x plus x plus x कितना हो जाएगा 4 times x हो जाएगा 4 को जब हम opposite side लेके जाएग तो 1 by 4 area of ABC और x हमारे पास क्या था area of DEF next है हमारे पास area of BDEF area of BDEF किसके equal है 1 by 2 area of ABC area of BDEF है वो किसका plus करने से पढ़ा है area of DEF plus area of BDEF ये हमने क्या मान रखा है x तो इसको भी x लिख देंगे इसको भी x x plus x है area of BDEF is required to x plus x कितना आजएगा 2x 2x को 2 से multiply कर दिया 2 से divide कर दिया तो ये क्या आजएगा 2 2 जा 4x हो जाएगर 1 by 2 1 by 2 को as a tage रख लिए और 4x है 4x किसके value है area of ABC के तो इसके जगे 1 by 2 as a tage और 4x की जगे हमने क्या लिख दे area of ABC ये हमें प्रूव करना था next है हमार पास question number 6 in figure diagonal AC एक हमें figure दी वही है जिसके अंदर diagonal से AC and diagonal BD of quadrilateral ABCD intersect at O such that OB is equal to OD हमें दे रखा है OB is equal to OD if AB is equal to अगर हमारे पास AB हो किसके equal है CD के then हमें प्रूव करना है area of DOC area of DOC ये जो हमारे पास है DOC इसका area वो किसके equal है AOB की AOB के area के equal है कैसे देखो construction की हमने draw perpendicular from D and B एक D से perpendicular draw कर लिया हमने AC पर M और B से perpendicular draw कर लिया N तो हम क्या बोल देंगे हमारे पास एक triangle बन गए DMO and BNO दोनों triangles में similarity congruent दिखाएंगे दोनों triangles हैं तो क्या देखें देखो DMO यह हमारे पास 90 degree यह भी 90 degree क्या लिख है DMO is equal to BNO यह है 90 degree फिर यहां पर भी जो angle है वो vertically opposite हो जाएगा तो उसको हम क्या लिख देंगे angle DOM is equal to BON vertically opposite angle और थर्ड अमारे पास क्या दे रिखाए OD is equal to OB यह हमारे पास given है तो क्या बोल देंगे हम triangle triangle DMO congruent triangle BNO by angle angle side से अगर यह दोनों triangles congruent है तो हम बोल सकते DM is equal to B and by CPCT equation number first हो गई इसी तरह से area of DMO कि अगर हमारे पास से दोनों congruent है तो दोनों का area भी equal होगा congruent triangles का area भी equal होता है तो area of triangle DMO is equal to area of triangle BNO equation number 2 नाम दे दिया अब add कर देंगे equation 2 और 3 को कैसे दूसरी side हमने क्या किया area of triangle DMC DMC यह हमारे पास जो triangle है और दूसरी हमारे पास क्या हो जाएगे triangle BNA इन दोनों triangles को भी दिखा देंगे यहां पे भी 90 है तो यहां भी 90 हो जाएगा मारे पास यह जो है इसका alternative दर आ जाएगा तो angles को दिखा देंगे DMC is equal to BNA 90 degree और DM है DM है वो BN के equal है हमने by first कर दिया और CD is equal to AB CD है वो मारे पास किसके equal दे रखा है AB के equal दे रखा है यह given हो गया तो हम क्या prove बर देंगे कि दोनों के दोनों triangle क्या हो गई congruent हो गई अगर दोनों triangles congruent है तो दोनों का area भी equal होगा अब second और third को अगर हमने add कर दिया तो क्या है area of DMO plus area of DMC is equal to area of BNO plus area of BNA दोनों को plus कर देंगे DMO plus area of DMC इन दोनों को plus कर देंगे तो क्या हैगा DCO तो area of DOC is equal to area of AOB यह हमें prove करना था next है हमारे पास area of DCB area of DCB इसका जो area है is equal to आ जाएगा area of AOACB ACB के area के equal आएगा कैसे area of DOC is equal to area of AOB दोनों के अंदर BOC एड़ कर देंगे हमारे पास BOC और AOB हमने उपर prove किया था दोनों में हमने क्या एड़ कर दिया BOC दोनों में हमने BOC यह हमारे पास ट्रेंगल थी यह ट्रेंगल थी दोनों में यह एड़ कर दिया तो जब इसमें यह add करेंगे तो क्या हो जाएगी DB C बन जाएगी हमारे पास तो क्या आजाएगी इसमें यह plus इधर भी plus है तो area of DCB is equal to area of ACB आजाएगा इसी तरह से last है हमारे पास DA DA है वो parallel है किसके CB के और ABCD क्या बन जाएग एक parallelogram DMC हमने प्रूव किया है कि DMC और BNA वो दोनों क्या है congruent है तो DCM जो हमारे पास DCM यहाँ पर जो angle बनेगा वो किसके equal होगा B A N के equal होगा यहाँ बनेगा B C P C T ये angle है यह इसके equal हो जाएगा Since alternate angles are equal अगर alternate angles equal है तो क्या बोल देंगे कि CD है वो किसके equal parallel है AB के और अगर CD AB के parallel है तो CD AB के equal भी होगी तो क्या बोल देंगे ABCD जे parallelogram Next है हमारे पास question number 7 D E D and E are points on the side A B and A E C D और E हमारे पास दो point दे रखे हैं यह हमारे पास point दे रखे हैं यह D है और यह हमारे पास इदर E point है दो points है उन्दा side AB किस side पर AB और A C sides पर यह हमारे पास A है और यह हमारे पास E point है such that area of D B C area of D B C equal आ जाएगा area of E B C के prove that D E parallel to B C अब देखो triangle D B C triangle D B C and E B C दोनों triangles are on the same base दोनों same base पर है किस पर B C पर and equal in area और दोनों का area भी equal है तो क्या बोल देंगे area of D B C is equal to area of E B C जब दोनों का base same है और दोनों equal area में तो क्या बोल सकते हैं कि D E है वो हमारे पास parallel है किसके B C के यह हमें प्रूव करना था next है हमारे पास question number 8 question number 8 की statement क्या है X Y is a line parallel to side B C X Y हमारे पास एक line है जो parallel है किसके B C के ओफेट triangle ABC ABC यह triangle है if BE parallel to AC and CF parallel to AB meet XY at E BE है वो AC के parallel है and CF वो parallel to AB meet कर कामिल है XY at E and F respectively show that area of AB is equal to area of AC F यह हमें प्रूव करना है देखो यह आपको figure दे रखी थी इसके अंदर क्या दे रखा था कि हमारे पास X और Y X and Y is XY is a line parallel to BC हमारे पास BC है इसके हमने parallel line draw कर ली क्या नाम है उसका XY intangle ABC एक triangle क्या है हमारे पास ABC इस triangle में if BE फिर हमारे पास क्या दे दिया BE parallel है BE है वो किसके parallel draw कर रखा है हमने A C के और C F है वो हमारे पास किसके parallel हो जाएगा A B के parallel हो जाएगा meet XY X और Y है वो कहां मिला दिया X को हमने E से मिला दिया और Y को हमने F से मिला दिया अब हमें प्रूव करना है area of triangle ABE यह जो हमारे पास area आएगा यह किसके equal आजाएगा ACF के इन दोनों का area equal प्रूव करना है कैसे in triangle BCYE in B C Y E B C Y E यह हमारे पास क्या बन गया है कि parallelogram यह हमारे पास एक parallelogram है जिसके अंदर हम क्या बोल सकते हैं कि जो B E है वो किसके parallel है C Y के parallel है BC अगर हमारे पास C Y के parallel है तो क्या बोल देंगे हमारे पास BC है वो C Y के parallel BC है वो E Y के parallel है और BE है वो हमारे पास C Y के parallel है और जब opposite side parallel है तो क्या बोल देंगे BCYE जे पेरलोग्राम यह एक पेरलोग्राम बन जाएगा एक parallelogram है तो क्या बोल देंगे triangle ABE, अब हमारे पास triangle ABE है and parallelogram, एक तो हमारे पास triangle होगी ABE और एक हमारे पास क्या हो गया है कि parallelogram हो गया lie on the same base, दोनों हमारे पास same base पर lie करते हैं किस पर BE पर and between the same parallel और same parallel के बीच में किस-किस के? BE BE और A C BE और A C दोनों के बीच में लाई गरते हैं हमारे पास, तो क्या बोल देंगे area of ABE equal होगा 1 by 2 area of B C Y E के इसी तरह से equation first ले लिया अब मिदर से लेंगे तो हमारे पास ये parallelogram बन जाएगा, in triangle A C F and parallelogram का नाम क्या होजएगा, B C F X, R on the same base, दोनों हमारे पास same base पर हैं किस पर? C F पर R and parallel same और किस-किस के, दोनों हमारे पास between the same parallel हैं, किस-किस के C F C F C F, ये मारे पास parallel होगा, दूसरा मारे पास parallel क्या है, A B इन दोनों parallel के बीच में होगी है, मारे पास triangle बनी होगी, तो हम क्या बोल देंगे area of A C E F है वो किसके equal होगा? 1 by 2 area of B C F X के equal हो जाएगा, तो ये मारे पास इसके equal हो जाएगा, तो equation number 2 नाम दे दिया, अब दोनों का area क्या है? दोनों हमारे पास parallel क्राम उनका area equal है area of B C Y E is equal to area of B C F X, ये मारे पास दोनों parallel क्राम का area equal है तो क्या बोल देंगे? from first, second and third, तिनों equations जब हमने solve किया, तो हम क्या बोल देंगे? कि जब हमारे पास ये दोनों equal हैं, तो ये दोनों भी equal होगे, area of A B E is equal to area of A C F के equal होगा, आज हम यहीं तक करेंगे next questions हम next video में करेंगे okay, thank you